दोस्तों हाजना एक होर वीडियो रिपोर्ट लाएके चैनल रितेश लख्यान प्राग दी आज दी मेरी ये वीडियो रिपोर्ट एक मोनोलोग ना होके एक डायलोग है खास चर्चा है जिस विच की एक खास महमान भी वेरना जुटनगे थे आप गाल करांगे बीते दिनी हर मता पास किता गया हर्याना ने भी चंडीगड उते अपना हाक जताया है कुछ दिन पहला पंजाब विदान सभा वलनोग चंडीगड नू पंजाब नू देन दी पंजाब दे हवाले करन समधिक मता ले अंदा गया सी केंदर सरकार दे नियमा नू यूटी करमचारियां उत पंजाब दा मता उसनों कल दस्या गया उस तो इलाबा चंडीगड उते हर्याना ने अपना हाक भी जताया ते उसे साधे विच एस्वाइन नहर नू पूरा करो बनाओ ते पंजाब हर्याना नू उसने हाक दाओ पानी दवे जोके अलाग अलाग अवार्ट्स दे तहत हर्य हाणना लईते होया है मुझण होया है सुप्रीम कोट तक ने ऊस्वते मोहर ला रही है सो ह्राणा दी सियासी पार्टी आवन नू इक लांभंदी करके मता हांने हक दे विच्छ अले आदा गया लेकिन ए जिस undertake तो हारान कर देन वाली गाल हारान खेर की कि चंडीगड हाय दावाशे है whipping अपना हाक हां। पुरी गालबात दे इस अतिहासिक नजरीये उते चानना पॉणली साड़ने नाल आज हैगे ने सदार पुर्चरन चीत सिंग लांबा साब उगे सिख बुद्धी जीवी इंटिलेक्चुल पंथक मसल्याना जुड़े होए एक कानूनी माहर भी हैगे ने न्यू जर्जी यू जा रहा हर्याना दा हाक है या फिर एस दा कोई पिशॉकण भी है अपा हिस्ट्री दे बाद भी चाहांगे लेकिन साब तो पहला समझ नहीं चाहांगे कि रिया और जेशन उनिस सो चाठ तक या उस तो बाद हर्याना ने अपने उस दावे नू चन्डी कड़ुते अपने इस क्लेम नू हाक कहना की में शुरू किता है कि सोब्धे हैं पामेओ किसे भी पार्टी दे होन किसे सुबे दे होन किसे भी खिते दे होन इस सारे एक को नसल है एक Лफज क्या जायेता सारे सीरियसली नान सीरियस है dzisiaj एक्ट नहीं कर दे रियक्ट कर दे एकट ने को बिहान देता, दुज़े ने फिर होर कहता, ए जड़ी गल्ना ओपसी, जड़ी बहचार हैगी एक दुज़ी दे उत् tirar कर दे पर दे हख लेई ते सारे तरीके वरतेगा पर एह हख किस तरह बढ़ता है उदा किमें है हर्याने दा हख या पंजाब दा हख या किसे होर सुबे दा हख जड़ा है गया इदे विच हुंदा एर यह शुरू तो दो पार्टियां जवें दो बिलियां लड़ दी है बांदर चुक के र के अपने खिते अपनी चोली चपा लें दी है हुण हाक ताँ बनदा है जे किसे बज़रगा ने कदी राज कीता हुए बज़रगा ने कबजा कीता हुए बज़रगा ने पामे खोया हुए राज लीगल इलीगल दीगाल नहीं हो रही उस खिते ते राज कीता हुए पिछले दो एग आँ गल है फिर उनाही हकं अपनी जनतानों हगे उननों दसना चांदे हैं हाँ आसी बहुत कुछ कर रहे हैं पर जिवे मैं पिछ्ली वारी के आसी गुवर्णर्ट डीसी पावटे रहे हैं पंजाब दे गवर्नर रेसी उनने भी कियासी अकालियां बारे एवी ज़दों पावर विच होंदे हैं इननो पॉलिटिकल पैरलेसिस होजएंदा है लकवा मार ज़दों एपावर चु उडदे हैं ऐ हर्काइव चु अपने पुराने मते कड़ लियांदे हैं और उननों फिर करके ते मौर चेलान दे, आज भी ओही गाल हो रही है, हाक ते दावे दे इननी गाल. ते अज पर इतिहास भी चालना चाहाँए, कि हर्याना दी बंधर हुंदी कीमे, हर्याना किमे हुंद भी चालना है, वहाला हर्याना नी जरा मैं जरा उस्तो बाद आपा जिसनुँ हर्याना कहने हैं, लेकिन उस तो पहला भी इक पर गोल सी, एक पूरी जोगरफी सी, ते 1857 त मैं चाहाँ कि तुझ साथे दर्सकानाल जो जी जानकारी है जो कि हर्यानादा इतिहास ते हर्यानादी बंतर हर्यानादा जीड़ा एवलूशन एज एस स्टेट है जो कि बाद देवी संताली तो बात ता बिलकुल एक वक्री डिमेंशन है ज़दा लेकिन उस तो पहला की पहले के इंदर सरकार या जिनों संग सरकार केंदे हैं पंजाब दो हकाली हो कि खिलांगे लैंडे रहे और ओव मौरचे जो इतना नक दम करदे सी संग सरकार दा कि उ मजबूर होके उनों खळिकल भतम कर लिक्र इनादे सी इतिहास पड़ा लो जिन्दम कर लो जिनने कमि पावे गुल्जारी ला नंदा आए पावे ओदे विच हुकम सिंग आए पावे ओदे बाद इदे संद्फते सिंग आए जिड़े सारे दे सारे पंजाब दे खलाब पोगदे रहे इस करके ओ कमीशन ओना दी गालनों पूरती करदा रहा मगर ओ एजिटेशना बंद नहीं हो इस करके एक होर कमीशन बनाता फिर एक होर बनाता कमीशन दर कमीशन बढ़ दे रहे जड़ा कमीशन बनेगा अज भी कोई बनेगा इना दे होर हकुक जड़े कटे जानगे फैर एता एक बिलकुल वक्रा है ओ कमीशन दे ते कर दी गल करोगे रहे गी गलत उसी गल किती है कि हर्याने दा इतिहास की है गया हर्याने दा इतिहास बहुत महत्तब पूरन है हर्याना हिंदुस्तान दा बहुत महत्तब पूरन इलाका है और एदा नाई जड़ा है बड़ा पुवित्तर नाई हरी दे नादे उते दा नावस्या इनू होर भी बड़े बड़े बर्म वर्त ना पर जे कर मॉडरन हिस्ट्री दे विज्जे लेए ता इस दे इतिहास दा हवाला गुर्बाणी दे विच भी मिलता है जदो मुगला और पठाना दी लडाई होई दिली दी देहलीज दे पानी पत है बारों दो दो फौजां आके लड़ रही है एक अफगानस्तान तो आए है एक समरकन तो आए है ओ मुगल और पठान पर देखो कितनी हैरानी दी गल है असी बड़े आज गल कर दे हैं असी अपने हक फर्ज और बड़ी बहादरी दी और दिलेरी दी पर एतिहास दा विक तत है काला सच है के बारों दो फौजां आके लड़ रही है के दिली दे उते पार्तियां दे उते राज किने करना है मगर पार्तियां दी परंपरा रही है दिली शुरो जगदी शुरो जड़ा दिली दा मालक होएगा असी उदे अपना स्थले सिर देदांगे असी उनों परमात्मा कहके उदे पूजा करांगे और ए जड़ी गल गुर्णानक देव जी ने कही मुगल पठाना पही लड़ाई ए मुगला और पठाना दी लड़ाई जड़ी है इस पानी पर दे इस ते होई बाद विच वी जड़ों इत्थे लड़ाई होंदी रही मराठियां दे वेले वी जड़ों अंग्रेजां वेले वी अप एमद शाब दाली वेले वी होई पर एक गल हो रहा है कि पंजाब जड़ाई एक खिता रहा है पंजाब एक प्लेइंग ग्राउंड रहा है गया कदी इते मुगल आए है कदी इते मुगल आके वस गे पर उन्दों पठाना अंदे रहे बार बार इते हमला करते रहे और यही खिता सी पंजाब और हरियाने दा इलाका सी जित थे बलंट उननों सेना बेंदा सी उसारा करना बेंदा सी इस करके मगर इते एक गल है जमें हरीराम गुपता ने लिखिया है कि मिसला वे ले एक गल बड़ी इंपॉर्टन्ट है हरीराम गुपता हिस्टोरियन जिना ने पांच वाल्यूम विच हिस्ट्री अफ दा सिक्स लिखी है है और केनदे के पूरे दा पूरा सिंद अफगानिस्तां दा हिस्सा पूरा पञ़्जाज़ कश्मीर सिक्षिम और गंगदवाबु गंगदवाब हैंगा गंगा तु लेके जमना तक दा इलाका इस सारे इलाके देविच सिक्भ Mixला दा राज सी और इपूरे दे परहे हरियान बूडिया, पर्तगड, कैथल, इस सारीयां रियास्ता से गियां, इस सारीयां सिख रियास्ता से गियां, मगर उनने जदों अंग्रेज थी आन्दे है, एक अल है गी है, सिख मारजा रंजीत सिंग दे राज तो बाद दियां, उस तो पहले दियां, जदों मारजा रंजीत सिं पछे जगजह उन्हांदा राज काइम हुं्दा है तछ उन्हाने अफगानिस्तान तक चीन तक मार किती है और बड़ी हैरानी दी गलला है तो सी देखो के पंजाब दे इतिहास नो इस इतिहास नो सी पंजाबी खिते दा इतिहास समझ लीजे इस लाके दा इतिहास समझ लिए जिनों अंग्रेजा ने नॉर्थ वेस्ट प्रेंटियर प्रोविंस किया एंड डब्ल्यू पी किया ओगर देख लिए उस सारे पारत दा इतिहास है फखर करनवाल है पंड़ जवारला नहरू ने चीन दे प्रदानमंत्री नो तिन वरी चिठी ल उजड़ा समझोता हुए उद इच तिन तिरां लिखी है एंपरर ठोकर इस इस इलाके नो संबंद करदा सी एंपरर अफ चाइना एक पासे है और एंपरर किंग आफ दी वर्ल्ड सीरी खालसा जी एक पासे है हून ए जदों बांडरी सीगी लुद्याना इदरों इच आचुके सी यानि जे देच हर्याना पंजाब इक कोई आनो पंजाब ही कम आंगे इस इस इलाके देविच आगे है मगर हर्याने इदी आपनी हों सी और 1800 जदों अठत्ती देविच जदों 1805 देविच ए इसनु दिल्ली डिवीजिन दे अंडर लैं दे है हर्याने नु हर्याना जड़ा इलाका है गया एदे विचे सारा इलाका सिर्सा गुड़गाओं पाणी पाद देली ए सारा दिली दे उस डिवीशन दे विच आजन दा है इन्हों वो देली टेरिटरी केंदे है गया अठारा सो सत्वंजा दे वेचे जेड़ी मेन आजादी दी जंग जी नू कहन दे उस तू पहले एवी बड़ी फखर दी गाला है कि हर्याने सब तो पहला एग गाल शुरू होई और बगावद दी गाल होई उस वेले अंग्रेजा ने और अंग्रेजा ने एजड़ा हर्याने दा इलाका सी जड़ा देली टेरिटरी सी जड़ी देली टेरिटरी वास बिंग गवन्ट फ्रम अलाबाद अलाबाद दे अंडरांदी सी उस दे कमिशनर दे अंडरांदी सी उना ने इसनू इदे विच्चों हर्याना दे विच्चों नॉर्थ वेस्ट प्रमिंसिव विच् जर नार नौल ते बलबगाड ए उन्हाने पंजाम नल टूंग देते और लिख्या ऐजे पनिश्मेंट एजे पनिश्मेंट के इन्हाने अंग्रेजां दे खलाफ और उस तो बाद हर्याने नू बड़ी ही कंटेम्ट नफरत दी नजरनल अंग्रेज देख दे रहे और इसनू उन्हाने बिलकुल कोई इदी डिवेलब्मेंट नहीं की ती कुछ नहीं कीता मगर उस दे बाद एठारा सो तिन और इठारा सो बत्ती तक दिली दे अंडर रहा इठारा सो बत्ती विच इसनू जर्सडिक्शन अड़ाबाद होई अठारा सो उननजा विच जदों एपूरा सुबा बढ़ गया एए इठारा का पंजाब नगा जिदों पूर आप उस तुछ आप्र आप कड़ी दे रहा है तो पंजाब दा किल्चर थोड़ा जब वक्रा से गा बिलकुल उसे तुछ तु फर्क से गा तुछ आम देख लो नगा दी बोली दांस लोक बोलियां गीत ल अंग्रेजा ने ऐसे पनिश्मेंट उना नू करन लेई उना ने इसनू दो हिस्यांच बन देता हर्याणे नू उना ने पंजाम नल टंग देता और नाल उना ने इसनू दो डिवीजिन बना देते एक डिवीजिन बनाता देली डिवीजिन जिदा हेड़कौाटर देली सी उस जर्दे उनने कबजा कीता सी ओशामल करते मगर जदों फिर उनीस सो संताली दे विच होंता है गया फिर ओर रियास्ता थोड़ी है जी रह गी है बाकी उनने करता थे पैपसू थे ओशारा कुछ बना देता तो इस करके एह इलाका हर्याने दी हों सी हर्याने दा कल्चर है हर्याने दा सब को जा है मगर इपंजाब दा हिस्सा कदी नहीं रहा हाँ पंजाब दे लोका ने हर्याने दे उते कबजा कीता बार बार कीता सिख मिसला ने कीता उनना दिया रियास्ता सिगिया ओई दे उते कबजा कर दे रहे सो जे आकदी गल किती जाये ता फिर pension में धिरा उधा अज्छायद हें ज GREG करे पिछोगंदी हें सके ऊपर हर्याना इस तरह यह कोई हवालया दी दे सकथा कि किसे आँ ह이트 ब्राइठ हिं hindran800 से उस थिछें धा तोब एधि कि और दी अंग्जा द युश भी द्याव्ण ग्यार तो ते हरयाणा नूँ अलाग करता गया, वक्त करता गया, क्योंकि बगावा तो उस इलाके चो उबर दी है, लेकिन देश दी बांड तो बाद, उस तो संताली तो बाद, जदो देश आदा हो जबना है, ते उस तो अगले 19 साल जड़ी जद्दु जहेद पंजाबी सूबे ल तो थोड़ा पास समझन दी कोशिश थोड़ा तो करना ज़रूर चाहाँगे, कि हिंदी बोल दे इलाकेया थे, पंजाबी बोल दे इलाकेया, एदा पूरा था पूरा जड़ा तासल सी, ओ उदे विच की manipulations की में होई है, ओना दे विच किस तरीके ती ट्वीकिंग किती जिस तो बात की एक जेहा महौल सिर्जिता गया जिस्ते तहर की इन मंगा उठनीया बढ़ियां सोबाविक ते जस्टिफाइड लगड़ लगियां, खास करके फिफ्टी सोबात ते छेहट तक, जिदेश जी हर किसी नोग पता है गया, कि उननी सो संताली तो पहले, पंड़ है, मगर असी बारत दियां, वक वक रियास्ता सोबियां दे, असी उनना दे कल्चर नो बदान ली, लिंग्विस्टिक बेसिस ते बनावांगे, मगर एवी सचाही है, कि बाकी सारियां जगा दे उते बना देते गए, मगर पंड़ जवाल नहरू जमें एक जिद दे उते आ ही बड़ा मागा, पंजाबी सुबा दी मांगदा भी मुख कारण एही सिगा, के चिड़े पंजाबी सान, ओ अपस इच बंड़े के, पंजाब दी मजबूरी है होई, जमें किसे ने बड़ा सुना किया सी, के सबसे अच्छी बोली वो, सबसे सुन्दर भाशा वो, बोले न पंजाबी वी सेम लैंगविज नर डिवाइड हो गया, लैंगविज ने उन्हों जोडन दी बजाए, उन्हों डिवाइड कर देता, एक अनफर्चुनेटली हो गया, के पंजाबी हिंदू जनता खास करके आरिया समाज दे परबावतले, मीडिया उन्हों दे कोल सिगा, उ हर किसे नूँ पता है, के उन्नी सो एकाठ दी जड़ी जन्गंड ना होई, हर किसे ने मन्या, के ए कम्यूनल बेसिस से होई है, गलत है, पंजाबियां ने अपनी बोली हिंदी लखाई, इस करके जेड़े पंजाबी इलाके करनाल तक दे इलाके सी, सारा उद्रों से गा, ओ सारे इलाके, ओ जड़ी गलत वंड होई है, जिदे जिम्मेवर पंजाबी है, और मैंनू लगदा है, मैंनू लगदा है, मैं कह सकना आज, आज तो 50 साल बाद है, ओ जड़े पंजाबियां दे बच्चे, जड़े हर्याने दे होना इलाकें चरह रहे हैं, एप की गल है, ओ न ना आपने अपनो पंजाबी को आसकनगे, ना हर्यानवी अखासकनगे. पंजाब दे मिचों माइनोरिटी यानिकी हिंदुआ ती अपागल कार दे है, जिना नू काफी हाथ तक उना दुटे जड़े दवा है, ओ बनाया गया ओनादी लीडर्शिप ने काफी हाथ तक कई साला तक दिरंतर तोर ते एक लामबंदी ऐसी तोरी, विच वास मिसलीडि पूरे दे पूरी टोपागरफी के लिए या उसनों जिडिक सड़ी कहा सकते हैं कि पॉपुलेशन दीक नावठ हुंदी है, उसनों ही मिस्रिप्रेजेंट करन दी पूरी दी पूरी कवाय सी, जिसने भी चों लीटर काम्याबी हुए? एदे ते मैं एक तारा सिंग कामल बड़े अच्छे शायर हुए है, उना दी एक टिपनी है मेरे खालाव सारा कुछ दरसा देगी, पंजाब दा उस्वे ले दे हालात नू, उना ने लिखिया कहनदा, ए सदी दा सब तो वड़ा चूटा तूं, जिसने मानू मामनन तो इनक हदा जाया, इसे मां दे जाए होए जदों बंडे गए उना ने चूट बोलिया के साठी बोली, उना नू ये इना केना मीन नी सी कि आंदा, मैं उस सुले पंजाबी सी का, उ पंजाबी ओर्तां हैंगी तूँएं साध्या और्तां ओं, इन्वे नी सी कह सक नियां के हमारी ब और इदे चोपन ली क्या इत्थे तक होया कि गुरू गोलवालकर नू कहना पया बियान देना पया कि इदा नुकसान आणवले समेच होएगा पंजाबी हिंदुआ नू अपनी बोली पंजाबी लिखवानी चाहिए दिया गुरू गोलवालकर दी बंच अफ थाट्स दे कह रही पंजाब देना नफरत धे मैं हुन इंदरा गांदी नहीं कमांगा मैं मुरार्जी दे साइए नहीं कमांगा मैं को होज़ किसे दा ना लेःंड दी को बंद्जwałला नहर नहीं याबादी धी इव पारत सरकार धी पालिसी शुरू तोहीं पंजाब दी रही है पावे होना दे पानी दे बिजली दे किसे होर दा क्योंके इरी सारे दी जड़ जड़िया जैसी बैठे हैं इस सारी जड़ जड़िये नो पका करन दा ओँ उनीस सो च्छाड़ दा री और्गनाइज़ेशन एक्ट है गए इस तो वद जड़ा चूट दे होते अधारत और गलत और पूरे हकां दे होते पूसे कूरी कौम दे किसे पूरे इलाके दे चाप़े मारन वाला नहीं हो सकता और इक गलहोर में कह देयां जिननी देर तक ओ एक्ट है गए दो सो साल तक मसले हल नहीं होंदे रहने गे तुसी दो हजार पंजाद विच्वी प्रोग्राम करोगे ओई गल लाएगी उनीस सो च्याट दे आक्ट है जिस दी बुनियादी चूटते होते अधारत है जिसनो कपूर सिंग ने पारलियमेंट इच किया सी इस सड़या अंड है इस इलिसिट चाइल्ड है इदे बिड़ी बदनीती नाले पैदा किता गया है असल जड़ा जड़ है गी है उनीस सो च्याट दाव एक्ट है जे होर सारे एक्ट दुबारा हो सकते है एक एमान दारी नाल आज अगर पंजाबी भी कुछ सोचन लग पे है अगर हो करके उस दे उत्ते करण उधे उत्ते देखन के ओ की एक्ट सही है की ओ एक्ट जायज है के पंजाब दा हाई कोट खोलो उधे उधे तुसी हेड़ वर्क्स खोलो उधे पानी खोलो उदी बिजली खोलो उदे श्रोमनी कमेटी खोलो उदे जो ब्याली कडियां कामन रख दो उन ओता होई गल होगी किसे जनानी ने दूजी नो क्या जे तू सारी उमर लड़ना है मेरे खसम न व्या करा ला है उनी सुच्छाटा एक्ट इसे तुना नो जड़ी संग सरकार है उस सरकार ने एक्ट हरैना पजाब नो गिफ्ट कीता है रेंदी दुनिया तक तुसी लड़ दे रहोगे और उस दे बाद ना को फैसला होएगा और इदे बाद ओई हुंदा रहेगा संग सरकार कहेगी अच्छा तुसी नहीं कर सकते इन्हों सी अड्मिस्टर करागे एही हुंदा रहे हैं और अक्टो मी हुना है करते बाद प्रदेश्टों तो राज्तानाव अधराबाद अधर प्रदेस्टों प्रदेश्टों यस तो लावा उत्तरा खंड जड़ा है पर देश्ट वो इस तरिक्की ती मिस्लीडिंग आज हर्याना दी असेंबली दे विछ भी कितीगी ईका ऐसोलेटिट तेलंगाना था एक वकरा एक्जामपल विख इस नू कोड़ा ने कुछ दिन पहला जैटेव पंजाब विदानसा पाशन देया शी उन्हाने सो सारे सूबह कितना जिकर किता सी? उत्रखंड दा जिकर सी, चाटीस गड़ दा जिकर सी. तो लीडर जड़े हेके ने अपनी भी सहूलता था है, अपनी लोकल पोलिटिक्स नो अपने हख कानी खड़े नहीं हो पाय थे एना ने सम्झापते ही किते सो ओथे पंजाब दे लीडराने उसनों डिफीट किता थे आज विदांसा बावान वेद्दे वेच असी एना लीडरानों ही गुम्राह कारते हैं अपने नजरीय देना अपनी गाल काहरे ने लेकिन सनु था पंजाब दे लीडरानों था पंजाब लेकिन पंजाब वासियानू था या पंजाब देना हका दे उत्ते पेरा देन दे पक्षो था पंजाब दी लीडर्शिप ते खास करके उस वक्ती डॉमिनेट जड़ी लीडर्शिप सी कांगर्स लीडर्शिप ओवी फेल होई ते अकाली दल भी कुछ जादा नहीं कर पाया रिदेशी जेकर अगर चंडीगर जिड़ा कैपिटल है गी है ओ सिरसे विच होंती फिर कोई चगड़ा नहीं सेगा फिर कोई चगड़ा नहीं सेगा दिक्कत ता ए सीगी के ओ पंजाब पंजाब दा हिस्सा सेगा अन बठे पंजाब दा हिस्सा सेगा और बिलको पंजाब ना जुड़ादा सी तै कोय ये वी नहीं गा कोई जेवे पूर्वी पाकेसदा ते पच्चमी पाकेस्ता जादा सीगा इदना दी कोगाल सी के इन नहीं को balis चाइधा सीगा है कि ओ शाह कमिशन बनाया जेड़ा शाह कमिशन बिलकुल ओ सारे दा सारा उनने एकाठ दा और जेड़े अदार दे होते बनाया ओ सारे दा सारा मैलिस सी और बिलकुल एक बदनेती और बद्यानती में लफ़स सोच के बारत रहे हैं उदे मताबकों कीता गया तो जेकर अगर ना हुन दा चंडीगर दा इलाका कैपिटल होना दी सिरसे रो तक या जीन दिया होर के दरे हुन दी फिर उदे कोई चकड़े दी गाल नी सी होनी फिर मिल जाना सी पर हुन दूजी गाल रह गई पिर देश जी जेकर पंजाब दे राजनी तक बंदे जेड़े है गई है अगर उपंजाब परति वफादार हं दे मैं लफ़र फिर प्रति वफादार हं दे वकफ सिरकारा जेड़े वी आईया है गियाए उना दी दो मनशार रही है के साड़ी कुरसी किदा काइम रह जाए साड़ी उखूमत किदा कायम रह और उएक स्वष्ट है के जेड़ा तस सम्विदानक सिस्टम बढ़ चुका है कि ओ सारा निर्बर है गया है ओ संग सरकार दे उते जिड़ी कांगरस आई है उनदी संग सरकार ने ओ फैसले कीते है उनदा कुदरती है गया जिड़े पंजाब दे बीजेपी वाले है गये जंसंग सिगी ओ ते कहनते सी कि सारा जाए एक खतम हो जाए मसला एही सिगा तीसरे रहे गए अकाली इना ने उनी सो च्छाट विच इना ने खुद उसनों मन्या खुद इना ने उदे ते दीपमाला कीती खुद ही उसने उते इना ने फिर चार वरी मर्नवर्त रख्या तोड़िया करिया ओ सारा को जड़ा कर ते रहे अखीर दे विच इना को मोरल ग्राउंड भी नी रही मगर उस तू लेके च्छाट तू लेके आज तक जदोंवी सरकार बनी इना ने कदी भी उदे ते गंबीरता ना नहीं काम कीता दरबारा सिंग सरकार वे लेवी जदों इस दे उते तो अनों याद होएगा कि गवर्नर ने साइन करके एक समझोता कीता से गा रिवर वाटर दा मगर वो सुप्रीम कोट जदों मामला गया ता उदे विच यह हो गया कि ए ता इन्वैलिड हो जाएगा क्योंकि गवर्नर को पावर नहीं हैगी उदे ते फिर जो चीफ मिनिस्टर ने कीता सी कि ओ गलत हो गवर्नर उदी अथारिटी होंदा है इना ने फिर करके तिन तरी समझोता कर लिया उदे ते बकाइदा सिगनेचर करवा ले सो ए पंजाब यह जेडियां में सक्सेसिव सरकारां रही है जिनने मसले है गया है इस सारे एक दूजे ना पीड़े तरीके ना जुड़े होई है रहगी गल के गल जिए खटर जीने कही है शुरू दे विजगे साड़ा हख है उन जी थे हख होंदा है उत्ते इनसाफ नपर दे नक्सान या कीये नहीं होंदा उन अज किसे इलाके दिकहों के मलाजमा दा फाइदा है गड़नो ते अगर जही को खबे के सानू तु एनो असी कानिड़ा दे dłे दने पैसकेल दे दने फिर यहोर के से सुब्ह दे दिने उदा हख दे दे ओ तुस्य हख देना ओ जड़नियंः चीज़ँ अड्मिस्टेटिव हैगी है रहेगी गल के कदी केंदे जी उत्थे दे लोक नहीं चांदे उन्त उसी जिड़ा इनसाफ दी गल है हक का उपलेबिसाइट लेके करना है की तुसी मत गणना लेके करना है अगर ए पिरतपानी है ए बड़ी खतरनाक हो जाएगी सो पामेओं मसला एस्वाई यल दा है उदे उत्ते भी मसले जड़े एगे है बहुत लाँ राइपेरियन लाँ दूजे तीजे मैं उना डिटेल्स नहीं जानता और ना ही मेरी एक्सपर्टीज है मैं सिद्धी गाल करना मगर ओ सारे दे सारे एक्सपर्ट्स दा मामला है मगर हर वर ये हुंदा रहा के ए कदी संग सरकार अपने अंदी इनले लवे कदी समझोते करा दे कदी होए एक वरी के उनी हुंदा के ए इनसाफ है ए सही है ए प्रिंसीपल लागू कर देओ पंजाब दी शुरू तो मंग सी के जेड़ा देश दा कानून है जिदे मताबक सारे राजजां दे लागू किता गया है ओ तुसी उसनू लागू करो मगर हमेशा संग सरकार दा हुंदा नहीं पंजाब एक बार्डर स्टेट है इदे हालात बक्रे है जिदे पंजाब दा नुक्सान करना होई उत्प नचाब बार्डर स्टेट बंड जन दी है जिदे उसनू और कुछ करना होई फिर उसारा कुछ आ जान दा है इस शुरू तो रिया है गाए कि जेडे कानून स्टेतां दी बन्ड होई है, बाकी स्टेता दे लागू कीते गह ओ, इत्थे लागू करते जे पाणी धी बन्ड है, बाकी सुभियां दे लागू, इत्थे भी लागू करते गहा थें, प्जाब दे Simportly at Kaipra क्यों किता गया, इ ऐसा एग्रिमेंट किसे हो स्टेट इच नहीं है सब तो बड़ी गल है अर्देशी देखो किनी बड़ी गल है कि अज मैं नक्षा देखो तुसी पाकिस्तान दा पंजाब है उस पंजाब दे विच नदियां चीलां सारियां पहाड़ी लाके है पंजाब दे विच व सारा देती सी पंजाब ना टूंग देते अज पंजाबियां दी मंग नू रद करन लेई उनने पंजाब दे लाके लेके हर्याइन नो टूंग देते और उद्रू दूजे पासे जिनने इना दे हिली स्टेट सी ओ सारे हर्याइने नो शिमला वगरा और नाला गाड़ गोर दे दे आंगे चुप कर जानगे इदे बाद इननने तीस साल नी बोलना हुन जदो रोला पिया है फिर पंजाब वाले बोल पैया हुद्रू हर्याइने वाले बोल पैनगे होना कुछ भी नेगा अगले पंजाब साल सी एही देख दे रहा गाड़े लामा जी मैं एवी पुल्ला हो चुकियां गल्तियां हो चुकियां जिन्हों कदे भी रैक्टिफाई या करेक्ट कर निकालवाती हुए अटाक केस विगड़ा मैंनों याद है कि मैं तकरीबन वी बाई साल जो पत्रकारिता जोइन का दा है निट 99 ते दो साल बाद 2000 दे एंड ते 2001 दे विच फ सरकारा नों बैठके निवेडा करन दी लोड है उदे विच ट्राइपाटी यानि की के अंदर बैठे पंजाब हरे आना सरकारा बैठन सिर्फ जोड़के बैठन थोड़ा फिराख दिल होगे भी बैठन थोड़ी नेक नियत देनाल भी बैठन थे मसले नों हाल करान अमीं ल लंकता रहें दो तो इस हाई टाइम अगर उसनु अपनी परिंट पार्टी ना समझ गे अपने किसे गृप दाना समझ के अपनी पन्जाब नू हिंदुस्तान दा इक इससा समझ के जड़ा होदा बंदा हाग है जो भी बंदा हाग है नहीं है एक वरी क्लियर करन ए है नहीं होएगा अगर इन नहीं होएगा फिर इस दे बाद जेड़ी एक एक फीलिंग आंदी है एक ऐसास आंदा है कि साड़े नाल बेव विसाई किती जा रही है साड़े ते परोसा नहीं किता जा रही है उस दे बाद फिर इस दे जड़े नतीजे आगे है ओ फिर दूसरे टांग इस करके इसनू हमेशा एक गल जड़ी इनू अगर याद रखांगे गल सारी पारस सरकार दे उतने निरबर कर दी है क्योंकि सारे मामले उद्यदीन है और ओ मामले एगे है उनी सो च्छाथ दा जड़ा बड़े एक्ट है बहुत एक्ट है मेरे खाल है तेरा सो या चौदा सो एक्ट है जिनना रद भी किता गया है उनना रिवाइज भी किता गया है अगर है उद्यच करन और फिर मैटर क्लोज करन क्यों ना चीजानों पैंडिंग जड़ी चीज रखी जान दी है ओ फिर उबल दी रहन दी है और उद्यच फिर उससे नतीजे जड़े गए कदी भी नी ठीक रहन दी है जज की करता है जजमेंट देंद पर इत्थे हर चीज नो पेंडिंग कर देंदे अच्छा एक कमिशन होर बना दो असी बना दांगे जिस्ता जिस्तें की पंजाब नू किना सेट बैक पंजामने की पूरे देश नो बहुत वटबड़ा सेट बैक वज़या है आने देविच भी बहुत उस दौर देविच लॉस होया तो इस चीजा दोबारा ना उबरन इस वास्ते ज़रूई है कि एक सही फैसला ले जाबे ज़रूई नहीं है कि पंजाब नू बात देड़ा नू काट में ले लेकिन जो मिले सार समती देना बैठके इस सारी चीजा बेढ़ साकते नहीं जी पॉलिटिशन नहीं नहीं उनीन देव तो मैंनो लागणा फिर इना नू टहब लादना चाहिए था पृर ता प्रलब रवायति पार्टियां भी फै़ल होई चमना पिर प्रोटिशन दा ना जे मसले एहो जेनी हाल कराने बाट इदे विच एक गल बहुत जरूरी है देखो लिए जी एक ना एक आम तोर देखते हुंदा जी की है तुसी चंगे खान दे पींदे हो अच्छे हो ठीक है सब कुछ है दिक्कत यह गी है सौल है गया कि की पंजाब कोई गरीवेंसेस है गया की सिंग्रोय सिखन दे कोई गरीवेंसेस है गया पहला स्वाल ताई है उनुन तुसी सिर्फ कारपिट अंडर कारपिट कर दो कुछ बंदिया नो मला के उननों सिरुपे देदा उननों edit लेला उननों हार बहुत हा लो गॉर जिंदाबाद मurदा कर दो, इक्ता यह है, की ओंसला कोई है, एक वारी दे, वंस फार ओल, ओंसले आइडेंटीफाई करो, उनना दा हाल करो, बड़े मसले हैं, अनन्द मैरे जैक्ट हाले तक नहीं बनेया, क्यों नहीं बनेया, पारत दे सम्विदान विच्छ नू सिख क्यों नहीं लिखन देता जान्दा, क्यों नहीं लिखन देता जान्दा, सिख नू क्यों अपनी इंकम टैक्सी रिकर मेले, अधे तोड़ी गाल बात विच्छी है, लेकिन मैं थोड़े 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 जा होर चाहांगा कि तुसी नू होर राबरेट करो, भी जड़ी सिख स् पहर राबरेट कार डिख स्टेटों क्या है, वी जोड़े थोड़े थोड़े जान्दा, समयदान बात विचाएं कि तरम देता आरित यह गाल है, वी अगे तुर्णी नहीं है, उस्तोबात डैली उठोंके गल बात बोली दे पाशा देता है, पंजाबी देते जो रिया ओर्गनाइजिए लिंग्विस्टिक बेसे ते हो रहे सार। लेकिन अखीर देविचे मुद्धा टेरिक्टोरीयल बाजानता है। यानि कि इलाक्य इलाक्य मुद्धा बाजानता है। तरम बोली, पाशा, लेंगोइच, लिग्विस्टिक अते बादे विच इलाकाई मुद्दा. So इस तरीक के नाले डेलूशन जड़ी है, वो स्टेट हुड़ दी होई है, जो कि ओरिजिनल शाहत कलपना एक सिक्स्टेट दी शकल दी चोई सी. नहीं, मैं इस बहुत स्पष्टां, बहुत कलियरां. उनीस सो संताली तो पहले जड़ा सिगा, ओ जड़ी पंजाब दी एजिटेशन सी और मुल्क दी अज़ादी दी एजिटेशन सी, और गुर्दवारें दी अज़ादी दी एजिटेशन सी. महात्मा गादी ने किया सिगा, कि तुसी गुर्दवारें दी अज़ादी दी मंगनों, तुसी पेंडिंग कर दो, मुल्क अज़ाद हो जाएगा, गुर्दवारे आप पे अज़ाद हो जाणगे. मेर, उनीस सो संताली तक, जड़ो, गुर्दवारे एक्ट बनागी युनीस सो पच्ची तो, उनीस सो संताली तक, अँगरेजा ने कर मेरें गुर्दवार एज दिखल दी दी एए. पकी गाल है क्योंकि वो नोटिफिकेशन ना सारा कर दे जदो उना दा जी कर दा ओ थे इलेक्शन करांदे नहीं करांदे नहीं चांदे नहीं करांदे हर चीज वो सरकार ने अपने अदिन रखी है वो एक बखर है सिख होमलेंड दी तुसी प्रियैंबल पड़ोगे के जेडे दे वेच ओ गरंटी दिती जाए ए सिख होमलेंड सी दैट वास देमांड विदिन इंडिया और विदिन इंडियन यूनियन अंडर दी कांस्टिजूशन इनू इनू सिख स्टेट अगर केया जानदा है ता ओ फिर बिलकुल मेरखा दूजे पासे उनू डैवर्ट हनदा है देमांड विदिन इंडिया और विदिन इंडियन यूनियन अंडर दी कांस्टिजूशन कदी संविदान तो बार गल नहीं किती गई पामे ओ कोई भी पार्टी आई है रही गल जड़े दूजे जड़े मसले है गया है पंजाबी लेंगविज दे होते पहली डिमांड जड पेदी सी जड़े उनी सो चाट तक होई मगर उदी कीमत ए देनी पही के अकाली दल ही खतम हो गया अकाली दल खुद ही जड़े सेकलर बन गया और उस सारी डिमांड इस तरह खतम होई इसनों जड़ूर डिसकस करने वाली गाला है और डाकुमेंट आगए है ओ जड़े डाक सा करके दूसरें दे गुनाहां दा पश्चाताब जिवें ईसा मसी ने एक्सपीएटरी सिगा ओ सिगा सिख स्टेट दी गल सिख राज दी गल उनी सो संताली तो दोजार बाई तक किसे पुलिटिकल पार्टी ने नहीं कीती सी सिख होमलेट विदिन दे यूइन ऑफ इंडिया विदिन यूइन ऑफ इंडिया अंडर दी कांस्टिचूशन क्योंके एक गल बहुत होर्स पश्ट है अज भी पारदे सम्विदान दे विच ऐसियां कलॉजज हैं जेडियां के जेडियां के कुछ राइट्स है ऐसे कानून है जेड़े सिखां दे हाकां दे उते चाप पे मार दे है मगर ओए गरंटी चांदे है को धी इंप्लिमेंटेशन होई उन बड़ी सिंदी जी गलाए मैं एक हवाला दे दियां इक वरी इन्हें जिनान ने केहा सी मात्मागान दी नौ अपंड़त ज्वार ला नेरू ने केह सेगा के असी आजाद हिंदुस्तान देज मिनारिटीज दे हक लेई we can take it even to the UNO and to the League of Nations जिना ने क्या सी असी उत्तु डिगरी लेया मांगे फैसला लेया मांगे लगू कौन कराएगा मैं एक छोटा जा रेफरेंस दे दिया पारत दे सम्विदान जिडा होंदा है किसे मुलक दा सम्विदान उदे विच एक्स्प्लानेशन नहीं होंदी that is for the courts to decide ओनु करन मगर पारत दे सम्विदान जिक बड़ी कमाल दी गाल है उदे जिक clause है जिदे विच लिखे है तारा पच्ची दो बीदे विच के हर फिर्के नों अपने तर्म पालन करन दी अज़ादी होएगी ना लगे उदी explanation लिखी है के सिख जदों करपान कैरी करदे है या possess करदे है और करपान में नहीं करपान लिख आ करपान्ज ओ अगर कैरी करदे है या पोसेस करदे है they are simply professing their religion हुन कोई हिंदोस्तान दा कानून भेंस नहीं बन सकता, कोई रूल नहीं बन सकता, पर आए दिन हो ता हो और पारलेमेंट मेंबर नो भी करपान पाइंट। जैन दाивается है, तो संब्धान की संब्धान अगर violation इस तरह हो रही है उदे बाद फिर केड़ी चीज है ओई चीज हो दे सिक होम लेंडिज सी के सानू constitutional जड़ी guarantee दिती जाए जड़े भी साथे हक हन जड़े सानू दिती है minority नो फुर्ण नमी चीज आ रही है फुर्ण एक नमी चीज शायद कल आ जाए के देखो national minorities commission बने हैं जिदे विच छे minorities हैं रेकोगनाईज है हुँड सरकार ने एक नमा एफिडेविट सुप्रीम कोर्टिज देता है के state दे दा आरते होएगा इदा मतलब की होएगा कि किसे state दे विच ओ मिनारिटी दा status फिर बदल जाएगा फिर की होएगा एगें मतलब किसे ना किसे तर दील कर देता जाना है परिपेख ले रहे हो और गल बड़ी समझनली चंगी होएगी हाक के में होंदा जदो पंजाब दे उत्ते जदों अंग्रेजां दा कब्जा हो गया ता रेजिडेंट एजेंट लुद्याने दे विच अक्टर लोनी सी अक्टर लोनी ने रेजिडेंट एजेंट ने क्योंक ने रंगदार पगड़ियां बनियां तिल्ले वाली जुतियां रेश्मी होना दे कुड़ते पाए हो एक मीज बड़ा शानदा रंग रखे हो उन्हें सारे नो बुला के ते उन्हों केन लगा दो सौल पुछे केन तो तुसी मैनो एदसो के तौनुए तवड़ा थाक के दा मनगेख़ा इन उन्हे दे ते राज करण ता इधा थे ते मुगला पी हकोमत सिए और बकायदा कुमसी तुसी तर रियत सी के तुसी इस रियत दे विच्चों हाकम के दाँ बाणगे तो अनू पठा के ने देता ओ सारे एक दूजे दा मूँ देखन लाग पे कोई जवाब ना दे सक्किया उन्हें अगला स्वाल कीता केंड लगा केंड़ा अच्छा ए दसो के जी ने अपनी संतानू राइदेता क्रिशन जी ने अपनी संतानू राइदेता गुरु गोविन सिक्ते अपनी उलाद नहीं बचा सके उस हरे एक दूजे दा मूँ देखन लाग पे नहीं जवाब दे सके तीजा सुआल उन्हें पुचिया जड़ा सिगा एह सारे जड़े के न लगा तो अड़ी तौरीख की ए हिस्ट्री की ए रतन सिंग पंगू लिखदा ओ सारे एक दूजए दा मू देखन लगे के न लगे जी एही साड़ा हाल अजदा है तौरीख की है हिस्ट्री की है जिड़े बंदे बैस कर रहे है उदे ते फिर उन्हें मौलवी बूटे शा सी लो दियाने दफ्तर चकाम करदा उदी ड्यूटी लगाई कि पंजाब दा इतियास लिखके दे मौलवी बूटे शा ने इतियास लिखना शुरू कीता ता उसने उतने फिर रतन सिंग पंगू गया केंदा है मैं दसांगा ए नहीं दसेगा से ही केंदा है मेरे बाबे ने मसा रंगड नु मारिया सी उन्हें फिर वही स्वाल कीता केंदा है के तो आनु हक कितु मिलिया राज करन दा उन्हें लगा गले है सानु राज असी गुर्णानक देव जी नो मन देयां उननु सच्चा पाद्शा केंदेयां सच्चे पाद्शा दे दस्वें जामेज गुर्गोविन सिंग जी संड उनने सानु लिखके दिता है इन गरीब सिक्षन को दियों पाद्शा ही ये जाद रखे हमरी गुरे आई गुरुविन सिंग दा दिता पटा दुनिया दा कोई बाद्शा नहीं कैंसल कर सकता साड़ा राज काइम रहेगा और अगों भी रहेगा तू इनों कैंसल नहीं कर सकता ओो कैन लगा है ते मेरे राज नों पैगे अगला साल उन्हें जिड़ा क पर कानल किसदा पेट नी परदा जिड़ी तर्ती दे उते का उगेगी उते फसल नी हुँदी जिते फसल होईगी उते का नी उगदी गुर्गोविन सिंग्जी ने संसार दे पले लेई एक खालसे दी फसल त्यार कीती है और ए जिड़ी फसल है उते उनने तर्ती पुत्तर अपड़ी संतान नी उगण देती खालसे दी फसल देती है और नाल वाइदा कीता है पंत खालसा खेती मेरी हों सबाल करो तिसके री सो जेकर इतिहास दे परिपेख चूँ सो इसे सावनल मैं दोगलना करनी है चान दा इस इलाके दे उते पंजाब दा हक है हर्याने वाले हैं दा हक जरूर है क्योंके दिली टेरिटरी उना दी सी उननों चाहिदा है इदर दी बजाए हो दिली दे उते अपना हक दावा करन, हक भी करन, दावा करन क्योंकि इट वास पार्ट अफ देली टेरिटरी एक कानून दे विज लिख लिखे है उना दे डॉकुमेंट्स है उना नू उत्थे हाक जतान और पंजाबिया को लू मंगर बनन आउ साथे ना मिल कैसी दिली दे उत्थे अपना हाक जमाईए ये फिर सिक्षा लगे आप फेर वड़े अकाली है उना दा हाले है फिड़ा जैसा टटू आओ जिलूडू का काटू पाए रसडू लगाडू ते रसडू रकाव जू पाटे आसा कच्छडू ते नीलडू सा तेगडू गट सठ गातर बनाया सब साज जू नाम तो अकालडू सो फिरे बुरे हालडू पे लूट कूट खावने को डड़े उस्ताजू उन्हें कैसी दिली तक पर बहेगी आप गुरू की फाज छटर चुलेगा सीस पे खूब करेगी मौज ए इतिहासक सचाहिए रितेश जी के हिंदुस्तान दे इतिहास्विच हिंदुस्तान मैं बड़ी कोट कर रहे हैं हिंदु इते सतारासो पेंटिज कवजा किते हैं और सतारासो डियासी दे विच दिली दे उते हिखू पूटके हरमंदर सहाब लेगे जड़ा अज भी होते भुंगा रामगडिया अमरसर प्याए है काफार्ग ली विरास्त और अ पंजाब ली विरास्त और ये हर्याने दी विरासत है ये साथी सांजी विरासत है लेकिन थोड़ जी हिस्ट्री नो बारीकी दिविच पढ़िए समझीए तो फिर कहानी कुछ हो रहा थी है फिर हर्याना नों चंडिगड मंगनती लोड़नी चंडिगड एक बहुत चोटा जा पियर टू सिटी आनता है दिल्ली मेट्रो थे क्यों नहीं हर्याना था जोर चलना सहीदा थे हर्याना तक कबज़ा होना सहीदा मुदा एक वरी रजीव गंदी थे आएसी निव यार्क उत्थे उनना ने लेक्चर दें दिया कुछ स्टूडेंट्स ने कुछ मजारा कीता उननों कहन लगे के तानू याद होना चाहिदा है के पंजाब दी राजिता नी जड पाजी इस पुरी गालबात में साड़े दर्शका नों एक बहुत बड़ाई बख्रा एतिहासिक नजरीया है देनाल जानू करांदे पक्षों मैयास करना की जड़ी गालबात है एक काफी मतपूर्ण गालबात साबत हुएगी बहुत बहुत आनवात गुर्चरन जी सिंह न बहुत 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 आनवादे देश्ची टॉर्ण शुक्रिया